कवर्धा जिले के बोड़ला थाना अंतर्गत दैहिक शोषण का मामला सामने आया है, जिसमें पीड़िता ने जहर खाकर आत्महत्या कर ली। देखिए ये रिपोर्ट। मिली जानकारी के अनुसार गिरफ्तार आरोपी द्वारा मृतका को शादी का झांसा देकर लगातार दैहिक शोषण किया जा रहा था, जिसके बाद आरोपी उधोराम जायसवाल द्वारा जब उसका मन भर गया तो शादी से इनकार कर दिया और जो करना है कर लो कर धमकी भी दी जाने लगी। साथ ही जाओ मर जाओ कहकर ठुकरा दिया, जिसके बाद प्यार में धोखा खाई मृतिका ने दिनांक 16 अक्टूबर 2020 को कीटनाशक का सेवन कर लिया था, जिसकी उपचार के दौरान दिनांक 18 अक्टूबर 2020 को मौत हो गई थी, जिस पर पुलिस ने अपराध कायम कर विवेचना कर रही थी। जांच में पाया गया कि गल्ला व्यापारी उधोराम जायसवाल, पिता विदेशी राम जायसवाल निवासी पिपरिया द्वारा मृतिका को आत्महत्या के लिए उकसाकर प्रेरित करना पाया गया, जिस पर भारतीय दंड विधान की धारा 506 के तहत अपराध पंजीबद्ध कर आरोपी को 24 घंटे के अंदर ही गिरफ्तार कर न्यायिक रिमांड पर जेल दाखिल कर दिया गया। उक्त कार्रवाई में बोड़ला थाना प्रभारी और थाना स्टाफ का सराहनीय योगदान रहा। Bureau report, J news, Kawardha.